तो भारत को लेकर एक बहुत बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। भारत को लेकर चीनी विशेषज्ञ ने चीन के राष्ट्रपति XiJinping को सलाह दी है। हांगकांग के अखबार के वरिष्ठ पत्रकार ने सलाह ये दी है कि भारत को स्थायी दुश्मन ना बनाए XiJinping, भारत के साथ फौरन गतिरोध खत्म करे। ये चीनी विशेषज्ञ ने राष्ट्रपति XiJinping को सलाह दी है भारत को लेकर। लद्दाख में जो गतिरोध बना हुआ है उसको फौरन खत्म किया जाए। भारत चीन को घेरने की अमेरिकी नीतियों का अहम पिलर है, ये भी जानकारी सामने आई है। यानी कि जो स्थिति बनी हुई है भारत और चीन के बीच में, हांगकांग के अखबार के वरिष्ठ पत्रकार ने उनकी तरफ से सलाह दी है भारत को स्थायी दुश्मन यानी कि टेम्पररी एंड परमानेंट एनिमी ना बनाया जाए और इसे जल्द से जल्द ख़त्म भी किया जाए। अब जिनपिंग के चीनी विशेषज्ञ की तरफ से क्या चेतावनी दी गई है उसे डिटेल्स में समझे। दरअसल ये कहा गया है इस चेतावनी में, इस सलाह में कि अगर चीन सचमुच में भारत को स्थायी शत्रु नहीं बना के ने के लिए गंभीर है तो उसे सीमा से जुड़ी शिकायतों को एक तरफ रखकर और लद्दाख में गतिरोध को ख़त्म करके इसकी शुरुआत करनी चाहिए। चीन की नीतियों की वजह से जापान और भारत अमेरिका के करीब जा रहा है। भारत अब चीन को घेरने की अमेरिकी नीतियों का एक अहम पिलर बन चुका है। भारत अब क्वाड की का भी सदस्य है जो कि चीन को संतुलित करने के लिए बनाया गया था, और अगर परमानेंट यानी कि स्थायी दुश्मन भारत बन जाता है चीन का, तो चीन के लिए ये बड़ी मुश्किल का सबब हो सकता है। इसीलिए पैदा हुए गतिरोध को फौरन चीन को ख़त्म कर देना चाहिए, XiJinping को इसे ख़त्म कर देना चाहिए, ये कहना है चीनी विशेषज्ञ का। फिलहाल के लिए इतना ही था। देश और दुनिया की जुड़ी ऐसी ही छोटी बड़ी अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल News Chatter को।